Video start करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं एंड वो ये है कि नंबर एक पे कौन सा bike है, गेस एंड नीचे comment कर देना। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? एंड आज इस video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ best commuter bike in India. सबसे पहले मैं आप लोगों को ये एक्सप्लेन कर देता हूँ कि एक Commuter Bike क्या होती है। जैसे इसका नाम है Commuter Bike, तो एक Commuter Bike डिज़ाइन की जाती है पॉइंट ए से लेके पॉइंट बी तक लेके जाने के लिए। मे भी हो सकता है वो आपके घर से लेके ऑफिस तक डेली ट्रैवलिंग के लिए हो। एक Commuter Bike जनरली डिज़ाइन की जाती है रिलायबिलिटी, कंफर्ट एंड माइलेज के लिए, जिससे जो भी बंदा इस पर डेली ट्रैवल करे उसको ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो अगर आप लोग एक ऐसा Commuter Bike देख रहे हो तो आप राइट जगह पे आए हो। क्यों? क्योंकि ये video में मैंने ऐसे कुछ 10 Commuter Bike बताई है जिनका on road price somewhere around 1.5 lakh तक जाता है। Video start करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन कि ये list में से कौन सी bike आप लोगों को पसंद आई, ये मुझे नीचे comment करके बताना। And please like and subscribe to our channel. साथ में अगर आप लोगों को कुछ डाउट रहेगा तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर फॉलो करके वहाँ पर भी मैसेज कर सकते हो। एंड अगर आप लोगों को कोई video का रिक्वेस्ट देना है तो भी आप वो नीचे comment कर सकते हो। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते एंड start करते हैं अपना video. Video में 10वें नंबर पे है यामाहा FZS और FZX। दोनों भी bikes कंफर्टेबल है डेली कम्यूटिंग के लिए, बट मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा FZX। क्यों? क्योंकि इसका सिटिंग कंफर्ट बहुत ही अच्छा है। ऑन रोड प्राइस 2022 में वन लाख एंड फिफ्टी थाउजेंड चला गया है FZX का ब्लूटूथ वाला मॉडल के लिए, एंड FZS के लिए आप लोगों को पे करना पड़ेगा one lakh and forty thousand lower model के लिए। FZS का स्टाइल एंड लुक एकदम से फ्रेश है एंड लोगों को ये पसंद आता है। जैसे मैंने पहले ही बोला कि इसका राइडिंग कंफर्ट एकदम से मस्त है एंड इंजन रिफाइनमेंट भी बहुत अच्छा है। स्विच गियर का क्वालिटी थोड़ा बेटर होता तो सही था, but it is what it is. इसके अंदर 149 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 12.2 bhp and 13.3 newton metre torque देता है। Bike के अंदर 5 गियर्स है एंड माइलेज आप लोगों को 45 से लेके 48 kmpl तक मिल जाएगा, जो कि डेली कम्यूटिंग के लिए या फिर सिटी ट्रैवल के लिए काफ़ी अच्छा है। इसके अंदर आप लोगों को फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिल जाएगा। चलिए अभी बात करते हैं नंबर 9 के bike का। तो नंबर 9 पे है होंडा यूनिकॉर्न। बहुत पहले से ये मार्केट के अंदर है and still reliable and comfortable. Yes, design थोड़ा सा ओल्ड है एंड फीचर्स बहुत ही कम है इसके अंदर, बट ये प्राइस रेंज के अंदर आप लोगों को और क्या चाहिए।
साथ ही में यूनिकॉर्न के अंदर आप लोगों को पावर एंड माइलेज का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। 2022 में ऑन रोड प्राइस है इसका one lakh and twenty five thousand, जो कि 160 सीसी के लिए बहुत ही कम है। इंजन रिफाइन है इसका एंड रिलायबिलिटी तो एकदम से मस्त है। लो एंड मिड रेंज में आप लोगों को पावर काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, जो कि सिटी में चलाने के लिए बहुत ही सही है। साथ में इसका इंजन आप लोगों को बहुत अच्छा माइलेज भी दे देगा। आप लोगों को ईजिली 45 से लेके 50 के एम पी एल तक का माइलेज मिल जाएगा। इसके अंदर 160 सीसी का एयर कूल इंजन है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 12.73 bhp and 14 newton metre torque. Bike के अंदर पाँच गियर्स है। जैसे मैंने पहले बोला कि इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर अभी भी ओल्ड एनालॉग वाला है, बट इसका कंफर्ट काफ़ी अच्छा है, स्पेशली अगर आप लोग ज़्यादा करके पिलियन के साथ ट्रैवल करने वाले हो तो। अब बात करते हैं नंबर आठ के bike का, तो नंबर आठ पे है T V S Apache one sixty four V. एक परफेक्ट bike अगर आप एक पावर, स्टाइल एंड फीचर का कॉम्बिनेशन देख रहे हो तो। अगर आपका बजट कम है तो मैं आप लोगों को 2021 का मॉडल रिकमेंड करूंगा, अगर आपके वहां पे अवेलेबल होगा तो, क्योंकि उसका प्राइस थोड़ा सा कम है, ऑलमोस्ट 10,000 के आसपास डिफरेंस है। न्यू 2022 का मॉडल जिसका ऑन रोड प्राइस है one lakh and forty thousand lower model के लिए, एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो one lakh and forty six thousand. New engine एकदम से स्मूथ है एंड सिटी में चलाने के लिए ये bike एकदम से मस्त है। जैसे मैंने आप लोगों को पहले ही बोला कि इसके अंदर आप लोगों को फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा, जिसका लुक बहुत ही अच्छा है एंड साथ में राइडिंग मोड्स भी आपको इसके अंदर एडिशनल मिल जाएंगे। बिल्ड क्वालिटी थोड़ा बेटर होता तो काफ़ी अच्छा होता, but still it is what it is. इसके अंदर 160 सीसी का ऑयल कूल इंजन है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 17.39 bhp का एंड 14.73 न्यूटन मीटर टॉर्क देता है। bike के अंदर पांच गियर्स है एंड माइलेज आप लोगों को 43 से लेके 46 kmpl मिल जाएगा। And Apache 160 one of the powerful bike है इन द सेगमेंट. अब बात करते हैं नंबर सात के bike का, तो नंबर सात पे है TVS Star City Plus. TVS की एक और bike जो कि लाइट वेट है and with better fuel economy, साथ में इसका प्राइस रेंज भी बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है, तो आप लोग इसको इजीली परचेस कर सकते हो। इसका ऑन रोड प्राइस आता है करंट 2022 में 80,000 लोअर मॉडल के लिए, एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो 86,000 जो कि है डिस्क वर्जन वाला। इसमें आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाएंगे। इंजन थोड़ा रिफाइन होता तो अच्छा होता एंड पावर थोड़ा सा कम है कंपेयर टू अदर 110 सीसी bikes. इसके अंदर आप लोगों को 110 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.08 bhp का एंड 8.7 न्यूटन मीटर टॉर्क देता है। bike के अंदर चार गियर्स है एंड माइलेज आप लोगों को 65 से लेके 70 kmpl तक मिल जाएगा। इसके अंदर आप लोगों को मिक्स इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा। अब बात करते हैं नंबर छः के bike का, तो नंबर छः पे है हीरो ग्लैमर। हीरो की bikes बेस्ट होती है माइलेज के लिए एंड लो सर्विस कॉस्ट के लिए, एंड ऐसी ही एक अच्छी bike है हीरो ग्लैमर। अगर आप लोगों को फुल्ली लोडेड फीचर वाली bike चाहिए तो मैं आप लोगों को ग्लैमर का एक्सटेक मॉडल रिकमेंड करूंगा, बट उसका ऑन रोड प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है।
अगर आप लोग वो मॉडल को अफोर्ड नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, आप लोग नॉर्मल ग्लैमर के लिए भी जा सकते हो, क्योंकि दोनों में ऑलमोस्ट सेम इंजन है। Service network all over India में है एंड इसको मेंटेन करना बहुत ही ईजी एंड सस्ता है। एफआई मॉडल में कुछ छोटे मोटे प्रॉब्लम्स है एंड प्राइस रेंज थोड़ा सा कम होता तो सही होता। इसका ऑन रोड प्राइस जाता है 2022 में लोअर मॉडल के लिए 93,000 एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे जो कि है Xtec with disc variant one lakh and seven thousand तक का। एक्सटेक में आप लोगों को फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा एंड साथ में टर्न बाय टर्न नेविगेशन। अब बात करते हैं नंबर पाँच के bikes का, तो नंबर पाँच पे है बजाज पल्सर 125 या फिर 150। बजाज के दोनों भी super affordable models 125 and 150 CC best है कम्यूटिंग के लिए विद गुड पावर। 125 सीसी का ऑन रोड प्राइस है लोअर मॉडल के लिए 97,000 एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो one lakh and three thousand. 150 CC का ऑन रोड प्राइस है one lakh and twenty thousand lower model के लिए एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो one lakh and thirty two thousand. अगर आपका बजट अच्छा है तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा 150 सीसी का मॉडल, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा अच्छा पावर मिल जाएगा जिससे आप लोग हाईवे पर काफ़ी ईजिली चला पाओगे। जैसे मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, इसका इंजन का परफॉर्मेंस एकदम से मस्त है, सर्विस रीच भी बहुत अच्छा है एंड इसको मेंटेन करना बहुत ही सस्ता है। इसके अंदर स्टिल आप लोगों को क्लासिक एनालॉग वाला इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा। रियर टायर थोड़े पतले हैं, अगर थोड़े मोटे होते तो काफ़ी अच्छा होता। बजाज पल्सर 150 सीसी के मॉडल में आप लोगों को 150 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 13.8 bhp का एंड 13.25 न्यूटन मीटर टॉर्क देता है। bike के अंदर पांच गियर्स है एंड माइलेज आप लोगों को 45 से लेके 48 kmpl मिल जाएगा। चलिए अभी बात करते हैं नंबर चार के bike का, तो नंबर चार पे है TVS Raider 125। Just recently launch हुई है ये bike एंड इसको bike ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला है just recently. Best bike in 125 CC segment, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों को बहुत सारे यानी कि भर भर के फीचर्स मिलेंगे। इसके अंदर आप लोगों को मोड्स भी मिल जाएंगे, राइडिंग मोड्स, जिससे आप लोग अच्छा माइलेज या फिर अच्छा पावर भी सेट कर सकते हो। इसका ऑन रोड प्राइस है करंट ड्रम मॉडल के लिए 99,000 एंड अगर आप लोग डिस्क वर्जन के लिए जाओगे तो one lakh and six thousand. Engine इसका बहुत ही रिफाइन है एंड बहुत ही लेस वाइब्रेशन आप लोगों को इसके अंदर मिलेंगे। इसको हैंडल करना भी बहुत ही ईजी है। अब तक इसका ब्लूटूथ मॉडल नहीं आया है जो कि अगेन एक नेगेटिव पॉइंट है, बट इसके अंदर आप लोगों को 125 सीसी का air and oil cool engine मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 11.2 bhp का एंड 11.2 न्यूटन मीटर टॉर्क देता है। bike के अंदर पांच गियर्स है एंड माइलेज इको मोड पे चलाने पर आप लोगों को आराम से 55 से लेकर 60 kmpl तक मिल जाएगा।
कलर वाला फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएगा, जिसके अंदर बहुत सारा डिटेल दिया गया है। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर तीन के bike का। तो नंबर तीन पे है होंडा एस पी वन या फिर शाइन। एक कम्यूटिंग के लिए जो चीज़ें चाहिए वो सब आप लोगों को होंडा एस पी वन में मिल जाएंगी। लाइक अच्छा लुक, अच्छा माइलेज, अच्छे features and very good refine engine. भाई और क्या चाहिए आप लोगों को? S P one twenty five and Shine दोनों में से मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा S P one twenty five, but अगर आप लोगों का बजट थोड़ा कम है सो डेफिनेटली शाइन भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। एस पी वन ट्वेंटी फाइव का ऑन रोड प्राइस जाता है नाइन्टी एट थाउजेंड ड्रम मॉडल के लिए एंड डिस्क मॉडल के लिए one lakh and two thousand. Shine का ऑन रोड प्राइस जाता है नाइन्टी टू थाउजेंड ड्रम मॉडल के लिए एंड डिस्क के लिए नाइन्टी सेवन थाउजेंड। बहुत ही कंफर्टेबल सीटिंग पोजीशन है राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए। एंड साथ में अगर आप लोग अपने लिए पाँच से दस साल के लिए एक bike देख रहे हो सो ये bike एकदम से परफेक्ट रहेगी। एस पी वन ट्वेंटी फाइव का पीछे का टायर थोड़ा पतला है, बट थोड़ा अगर आप लोग संभाल के चलाओगे सो आप लोगों को माइलेज भी काफ़ी अच्छा इसके अंदर मिल जाएगा। इसका माइलेज आप लोगों को ईजिली सिक्सटी फाइव से लेकर सेवेंटी के एम पी एल तक मिल जाएगा एंड अगर थोड़ा सही से चलाने पर डेफिनेटली सेवेंटी प्लस के एम पी एल भी अचीव कर सकते हो। इसके अंदर आप लोगों को 125 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 10.72 bhp का एंड 10.9 न्यूटन मीटर स्टॉक देता है। bike के अंदर पांच गियर्स है एंड आप लोगों को इसके अंदर फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिल जाएगा। शाइन का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर थोड़ा सा ओल्ड है एंड इसके अंदर फीचर्स भी थोड़े से कम है। चलिए अभी बात करते हैं नंबर दो के bike का। तो नंबर दो पे है बजाज प्लेटिना। बजाज प्लेटिना ये bike उनके लिए परफेक्ट है जो ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं या फिर जिनको माइलेज बहुत अच्छा चाहिए या फिर जो लोग सिटी से थोड़ा दूर रहते हैं एंड डेली ट्रैवल करते हैं टू सिटी। इसका ऑन रोड प्राइस है लोअर मॉडल के लिए सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक का एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो सेवेंटी सेवन थाउजेंड तक का। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि इसके अंदर माइलेज आप लोगों को काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। इसका माइलेज आप लोगों को आराम से सेवेंटी फाइव के एम पी एल तक मिल जाएगा एंड थोड़ा सा सही चलाने पर डेफिनेटली 80 के एम पी एल भी अचीव कर सकते हो। सीट बड़ी है एंड कंफर्टेबल है, सस्पेंशन भी एकदम से मस्त है। इसके अंदर 110 सीसी का भी ऑप्शन आता है, सो अगर आप लोगों का बजट है तो डेफिनेटली आप लोग उसके लिए भी जा सकते हो। यस, बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी बेटर होती तो अच्छा होता, बट ये प्राइस रेंज में आप लोगों को और क्या चाहिए। 100 सीसी का इसके अंदर एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.9 bhp का एंड 8.34 न्यूटन मीटर स्टॉक देता है। bike के अंदर चार गियर्स है एंड अगर आप लोगों को थोड़ा अच्छा पावर चाहिए तो प्लेटिना 110 भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। चलिए अभी बात करते हैं नंबर एक के bike का। तो नंबर एक पे है हीरो स्प्लेंडर प्लस। इसको कोई भी इंट्रोडक्शन का ज़रूरत नहीं है एंड स्प्लेंडर को हम में से बहुत सारे लोगों ने चलाया होगा।
मैंने तो bike चलाना सीखा था स्प्लेंडर के ऊपर एंड आप लोगों ने जो भी bike पे bike चलाना सीखा होगा वो नीचे comment करके मुझे बताना। ऑन रोड प्राइस है लोअर मॉडल का 78,000 तक का एंड टॉप मॉडल के लिए जाओगे जो कि है 100 मिलियन एडिशन 87,000। माइलेज एकदम से मस्त है एंड साथ में bike एकदम से लाइट वेट है, तो इसको हैंडल करना बहुत ही इजी हो जाता है specially in city traffic. Service भी सस्ता है एंड साथ में ऑल ओवर इंडिया इसके पार्ट्स भी अवेलेबल है। इसका नेगेटिव पॉइंट यह है कि इसके अंदर लेटेस्ट फीचर्स नहीं है, but still old is gold. Hero Splendor Plus में 100 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.91 bhp and 8.05 newton metre torque देता है। Bike के अंदर चार गियर्स है and still comfortable and reliable है। So guys that's it from my side. अगर आप लोगों को ये video पसंद आ रहा है तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट रहेगा तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो या फिर मुझे आप लोग मैसेज कर सकते हो मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक के ऊपर। And bye bye, congratulation for your new bike.